सबसे पहले बनाते हैं सुंदर सा फ्रंट पेज। अपने स्कूल का नाम लिखें। इसके बाद अपने एजुकेशन ब्लॉक का नाम और डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख दें। सब्जेक्ट है हमारा साइंस। सुंदर वर्ड्स में असाइनमेंट लिखें, अच्छे डिज़ाइन में। टॉपिक ऑफ असाइनमेंट है। इसके बाद असाइनमेंट बनाने वाले का नेम, क्लास और roll number. Submitted to teacher का नाम और सबसे अंत में रिमार्क्स। ऐसा ही फ्रंट पेज आप हिंदी मीडियम के लिए भी बना सकते हैं। बच्चों, फ्रंट पेज बनाने के बाद हम सबसे पहले सूर्य के बारे में जानेंगे। खाली शीट पर सूर्य की सुंदर सी ड्राइंग बना लें और उसके सामने सूर्य के बारे में लिखें। सूर्य अत्यधिक उच्च ताप पर गर्म गैसों का विशाल गोला है। सूर्य की हमसे दूरी बहुत ज़्यादा है, परंतु सूर्य द्वारा उत्सर्जित ऊर्जा इतनी अधिक है कि पृथ्वी से इतनी दूरी होने के बावजूद सूर्य हम सब के लिए ऊष्मा और प्रकाश का स्रोत है। अतः सूर्य ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत है। मौसम में सारे परिवर्तन सूर्य के कारण ही होते हैं। The sun is huge sphere of hot gases at a very high temperature. The distance of sun from the earth is very large. Even then, the energy sent out by the sun is so huge that it is the source of all heat and light on the earth. All the changes in the weather are caused by the sun. आगे है दिन और रात का बनना। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है और अपने अक्ष पर भी घूर्णन करती है। 24 घंटे के इस समय में धरती के जिस हिस्से पर सूर्य का प्रकाश पड़ता है वहाँ दिन होता है। आप इसके सामने दिन और रात को दर्शाता हुआ चित्र बना सकते हैं और जहाँ सूर्य का प्रकाश नहीं पड़ता वहाँ रात होती है। Formation of day and night. Earth revolves around the sun and earth also rotate on its axis.
During the rotation of Earth around its axis in 24 hours, the part of Earth on which sunlight falls, there is day. Make a diagram showing day and night. And the part where is no light of sun, there is night. बच्चों, गर्मी के महीने जून या सर्दी के महीने दिसंबर में घर के पास किसी जगह को चुन लो जहां से सूर्योदय साफ-साफ दिखाई दे, और इसी तरह सूर्यास्त के लिए भी जगह देख लें। 10 से 12 दिन तक रोज सुबह सूर्योदय का समय नोट करें। इसी तरह शाम को सूर्यास्त का समय भी बिल्कुल सटीक नोट करें। आप अखबार में भी सूर्योदय व सूर्यास्त का समय प्रतिदिन देख सकते हैं। और इसकी एक सारणी बना लें, यानी टेबल बना लें। पहले कॉलम में डेट, दिनांक, उसके आगे सूर्योदय यानी सनराइज का टाइम, अगले कॉलम में सूर्यास्त का समय यानी टाइमिंग ऑफ सनसेट। इसके अलावा आप एक और कॉलम जिसमें day length यानी दिन की अवधि दिखाई गई हो उसे भी बना सकते हैं। टेबल यानी सारणी बनाने के बाद हम ग्राफ बनाएंगे। ग्राफ बनाने से पहले ग्राफ पेपर पर पहले एक्स एक्सिस यानी एक्स अक्ष और वाई एक्सिस यानी वाई अक्ष खींचें। उसके बाद हॉरिजॉन्टल यानी नीचे दिनांक यानी दिसंबर की कौन-कौन सी तिथि को आपने टाइम नोट किया है उसे दर्ज करें। उदाहरण के लिए 12 दिसंबर, 14 दिसंबर, 16 दिसंबर, 18 दिसंबर, 20 दिसंबर, इस तरह से। और वर्टिकली यानी वाई अक्ष में आप समय को दर्शाएं, जैसे सात बजकर दस मिनट, सात बजकर ग्यारह मिनट, सात बजकर बारह मिनट, इस तरह से। उसके बाद आप एक लाइन ग्राफ बनाएं। आप देखेंगे कि सूर्योदय का समय धीरे-धीरे कम होता जा रहा है। पहले सूर्योदय सात बजकर दस मिनट पर हुआ, उसके बाद ये सात बजकर ग्यारह मिनट पर हुआ, उसके बाद ये सात बजकर बारह मिनट पे हुआ। इसी तरह दिसंबर 2020 के सूर्यास्त यानी सनसेट का भी ग्राफ बनाएं।
अब हम बनाएँगे दिसंबर महीने की डे लेंथ यानी दिन की अवधि का ग्राफ। आप देखेंगे 12 दिसंबर को दिन की अवधि 10 घंटे 9 मिनट और 41 सेकंड है, जो हर दिन कम होती जा रही है। ग्राफ नीचे की ओर जा रहा है और 22 दिसंबर को दिन मात्र 10 घंटे 7 मिनट और 42 सेकंड का रह जाता है, जो कि स्मॉलेस्ट है यानी सबसे छोटा है। उसके बाद दिन बढ़ना शुरू कर देता है और ग्राफ भी ऊपर की ओर चढ़ना शुरू कर देता है। इसी तरह जून 2021 की डे लेंथ यानी दिन की अवधि का भी ग्राफ बनाएँ। ग्राफ शुरू में बढ़ता हुआ दिख रहा है यानी दिन बढ़ रहे हैं। 15 जून को 14 घंटे 9 दिन और 26 सेकंड का दिन है, जो बढ़कर 21 जून को 14 घंटे 10 मिनट और 9 सेकंड यानी सबसे ज़्यादा हो जाता है। ये सबसे बड़ा दिन है, लंबा दिन है, लॉन्गेस्ट डे ऑफ ईयर। फिर ग्राफ नीचे की ओर आना शुरू होता है यानी दिन छोटे होना शुरू होते हैं। 22-23 जून को दिन छोटा होकर 14 घंटे 10 मिनट और 3 सेकंड का रह जाता है। बच्चों, उत्तरी गोलार्ध जहां हम रहते हैं वहां वर्ष का सबसे लंबा दिन 21 जून को होता है। Longest day of year in northern hemisphere is twenty first June. इसी तरह उत्तरी गोलार्ध में वर्ष का सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर को होता है। Smallest day of the year in northern hemisphere is twenty second December. बनाई गई असाइनमेंट के बाद आप कुछ प्रश्नों का उत्तर दें। क्या गर्मियों और सर्दियों में सूर्योदय के समय में कोई अंतर होता है? सूर्योदय कब जल्दी होता है? क्या आपको जून और दिसंबर के महीनों में सूर्यास्त के समय में कोई अंतर दिखाई देता है? दिन की अवधि सबसे अधिक कब होती है? रातें सबसे अधिक लंबी किस महीने में होती हैं या कब होती है? दिन कभी लंबे और कभी छोटे क्यों होते हैं? Is there any difference in the time of sunrise during summer and winter? When do you find that the sun rises earlier? Do you also find any difference in the time of sunset during the month of June and December? When are the days longer? Why are the days sometimes longer and sometimes shorter?
तो बच्चों, इस तरह हमारी सूर्योदय और सूर्यास्त का टाइम नोट करने के साथ ही दिन की अवधि को दर्शाती हुई ये असाइनमेंट कंप्लीट हुई। आप इस तरह से और भी असाइनमेंट और भी प्रोजेक्ट आपने और भी प्रोजेक्ट बना सकते हैं।